जिसमें तमाम करेंगे कि वो चाहए राजमेथी करांणि क्रांधि जो और मैं प्रचोफ कमदय तमाम लोगों स्वाइव्वी मदनाद सब्सावी इस अंदीज मिन थे इसमें नौजवान खुल के सामने आते हैं पुदी रांपोस से लेकर के रांप साथ बिस्मिल तक और अपनी वनिदान को स्विकार दरते हैं कि हां हम देश के लिए मर सकते हैं भगत सिंग जो भार्थी की दिहास में इतने याद किये जाते हैं उसकी पीछे का काण यह दनी है उन्होंने ग्रांथी के राष्टे के सुना था भगत सिंग याद सबसे जाते हैं क्योंकि वो इतना पढ़ने के बाद विस्मिल के इतने सारी लोकोप्तियां इतने सारे आनियां पढ़ने के बाद उन्हों कहते थे कि हमारी आजादी के लिए कौन से पैमाने खरे होगे उनका एक तहवत था कि क्रांथी की तलवार विचारों के सांग परतेश होती है किताब के बहुत जोर दिया जाता है लेकि हमारी जो सरकारे हैं संथ 47 के पास जैसे उन्होंने अपने डायरी में लिखा था इस सत्ता परिवर्टन से किसी को कोई लगों को एकदम नहीं क्योंकि सत्ता वहीं रहेगी बहुत प्रसंद नहीं किताब आए था महां सो किताब कोई किताब को मैं तो किताब देखा तो मैं बता नहीं सकता मुझे की खूसी हुई तो पने आप पमुछ रहे हैं लिए लेकि इसको जल जल तक पुछाने का काम आपका है मुझे लगता है ये काम हमारा नहीं है, भुगत सिंग की जो बाते हैं, तो बाते हैं अपने आप पहुच रही हैं दो, दूसरी चीज़ है कि वातमात पर देशे के बारे में भुगत सिंग में 1928 में उसे पहले, मतलब आप सोच सकते हैं कि मेरी उम्रका जैसे मैं 22-23 सार प्र ये प्रवेस करना, में युझनी उम्रका लचा जब मैं इलकी बातों रखोण रहा हुँ वो इस समाझ को बढ़ने के जो पाप होते हैं, वो अपनी लेखा में लिखते हैं, जैसे उनका क्विटी में पहले अच्छा पात था लेक और पंजाल की सरकाद है, आतुर्ट की मढिया परीद करने में लख सुदिया है, वो हमें बताते हैं कि छातोस उराजनीती नहीं करने चाहिए, बलकि हमारे एडिशन के समय, वो हमसे एफिडेविक साइन कराते हैं, ये बात भगत सिप सब 1928 में करते हैं, एफिडेविक साइन कराते हैं कि तुर्टियस के किसी हिर्कार उभाग नहीं ले सकते हो, और रुखाते हैं कि क्या विद्याप्ति का काम सिप पहना है, मैं मानता हूं, तहदिर से मानता हूं, ये विद्याप्ति का काम सुर्टया पहना है, लेकिन क्या उसका ये करता जड़ी है, इस देस के ना उसे जोड़कर समाज में रखे उन्हें बताए कि क्या है और जब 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 पड़े वो जब भी जब पड़े वो देश की सेवा के लिए तक्वाद हो और भी चीज़ें कभी-कभी बहुत तक्नीक हो थी ऐसे ऐसे नेता कर्ण है कि मेरे आईडिय और भगत सिंग यह भगत सिंग का सबसे बड़ा अपमान है जो यह नेता खड़े ओक पोते हैं कि मेरे आईडिय और भगत सिंग है क्योंकि यह जीतने नेता है इन्होंने उनको एक फोटो से ज़्यादा कुछ दिया नहीं है हमारे किताबों में उनके विचाथ हुए हमारे किताबों में उ पूरी कहानी है देश साथ जीतन जीवन याथ उसको खितम कर दिया जाता है मतलब कि मुझके दो वाल और एक विश्टोल पर फितन फसक्तर शादूना की बात है और उसके एक हजहा दोना हमारे की वात है यह गरने का मतलब घ्रीक झाले कि सांगा है कि वा यह पादप मैं दू सब्सक्राइब पर यह करवा देंगे वो करवा देए संप्रदाइक गंगे इस पर चोड़ करते हैं वह बता सिंग ने सन 1927 में लेट फिखाता विए चुबाचुट और हम लग चुबाचुट से कैसे बचा दिया राज वह संप्रदाइक गंगों में लिखते हैं याज हमारा भारत बागना तीजी कि यह एक बाईस साल का लड़का सब 1927 में लिखना है 26 उम्र में लोगों को संपरदाइक्ता समझनी आती है कि संपरदाइक्ता असली होती क्या है याज भारत के लोग कहीं पर जब पीपल की डाल पूछती है तो जो जुदू समाज है उसका तोड़ने के बात करते हैं इनका ताजिया निकलता है ताजिया ताजस का होता है और पूनित में लड़के फट जाता है उसके विए दंगे पसाद होते हैं और जिजुँँ के फून से कंद उनको कुछ मंजूर नजी होता है यह उस समय कहते हैं कि अगर हमें इस भारत को स्वस्त बनाना है अगर हमें इस भारत को सांप्रदाइक्ता से अलग रखने है अगर हमें इस देश का बटवारा मधी करत करने का मतलब यहां पर लोग यह कहते हैं कि लोग वह नास्ती बना लेकि प्रियोक से अगर हमें